Myself Manju Rathore, Associate Professor in Zoology, SMM Girls College, Bhilwara. मैं आपको cell biology and genetics पढ़ाऊंगी, जो कि ज़ूलॉजी का आपका सेकंड पेपर है। आज मैं इसमें आपको cell biology का इंट्रोडक्शन, सेल की हिस्ट्री और cell theory के बारे में पढ़ाऊंगी। सबसे पहले हम देखेंगे कि cell biology क्या है। तो वर्ड cell biology या साइटोलॉजी एक ग्रीक शब्द है जिसमें काइटोस का मतलब होता है हॉलो वेसल या सेल, खाली बर्तन। लोगोस का मतलब होता है टू डिस्कोर्स, मतलब उसकी खाली बर्तन की स्टडी करना। तो cytology deals with the study of the cell from morphological, physiological, biologic, biochemical, cytochemical, genetical, developmental point of view. तो इन सभी की उसका आकार, संरचना, उसका बायोकेमिक एस्टिमेशंस या बायोकेमिस्ट्री उसकी, साइटोकेमिस्ट्री उसकी, जेनेटिक सेल की, उसका डेवलपमेंट कैसा होता है, उसकी स्टडी cell biology में हम करते हैं। तो सेल शब्द का अर्थ क्या है? सेल शब्द जो है ये ग्रीक शब्द काइटोस से लिया गया है और लैटिन सेला का मतलब होता है हॉलो स्पेस और ग्रीक में काइटोस का मतलब होता है सेल। तो स्टडी जो सेल की है वो माइक्रोस्कोप के द्वारा ही पॉसिबल हो पाई और माइक्रोस्कोप का मतलब है, ग्रीक वर्ड है माइक्रोस्कोप, माइक्रोस का मतलब है स्मॉल और स्कोपियन का मतलब होता है टू सी, देखना। तो माइक्रोस्कोप की डिस्कवरी पर ही सेल की स्टडी डिपेंडेंट थी और ये आज भी माइक्रोस्कोप के कारण ही सेल की स्टडी की जा सकती है। नाइन, 1590 में जेड जेंसन और एच जेंसन ने पहला माइक्रोस्कोप बनाया, उसने इन्वेंशन किया। 1635 से 1703 में रॉबर्ट हुक, जो कि रॉयल सोसाइटी ऑफ लंदन में क्यूरेटर थे, उन्होंने कॉर्क जो होती है उसके, अ, उसको उसकी स्टडी करी, सेक्शन की, और देखा कि उसमें कैविटीज़ थीं, खाली स्थान थी, रिक्तिकाएं थीं और उनके बाहर एक सेल वॉल लगी हुई थी। तो 1665 में रॉबर्ट हुक ने इन वेसल्स को बाउंडेड बाय वॉल जो थी उसको सेल का नाम दिया। 1632 से 1723 के बीच में एंटोन वन ल्यूवेनहुक ने माइक्रोस्कोप को इम्प्रूव किया, उसके लेंस की ग्राइंडिंग करी, घिसकर उसकी मैग्निफिकेशन पावर बढ़ाई और उसके बाद उसने unicellular organisms, protozoans, bacteria, sperms आदि की स्टडी करी। 1809 में मिरबल ने बताया कि सभी प्लांट्स के सभी जो उत्तिका उत्तक होते हैं या टिश्यूज़ होते हैं वो सेल्स के बने होते हैं। फिर 1831 में रॉबर्ट ब्राउन ने न्यूक्लियस की डिस्कवरी कर दी। 1838 में शील्डन जो थे, मैथियस जैकब शील्डन जो जर्मन बॉटनिस्ट थे, उन्होंने न्यूक्लियोलाई देखा और उन्होंने बताया कि सेल्स जो होते हैं, प्लांट सेल्स में उन्होंने स्टडी की थी और बताया कि cells are the units of structure, मतलब प्लांट्स जो हैं वो सेल्स के बने हुए हैं। और इस प्रकार से शील्डन ने अपनी फेमस जो थ्योरी थी फॉर्मुलेट कर दी। 1839 में थियोडोर श्वान जो थे उन्होंने शील्डन का जो व्यू थी सेल के बारे में कि प्लांट टिश्यूज़ जो होते हैं वो सेल्स के बने हुए होते हैं, उसी को आगे बढ़ाया और उन्होंने एनिमल्स पर स्टडी करी और बताया कि जो एनिमल्स जो होते हैं उनके टिश्यूज़ जो होते हैं वो सेल्स के बने हुए होते हैं। तो 1838 से 18 एंड 1839, 1838-39 में शील्डन एंड शॉन ने सेल थ्योरी फॉर्मुलेट की। और जो ये सेल थ्योरी है वो क्या है? All organisms are composed of cells and cell products. सभी जीव जंतु कोशिका और कोशिका के बने हुए जो पदार्थ हैं, प्रोडक्ट्स हैं, उनके बने हुए होते हैं। फिर आगे बहुत सारे, जब ये सेल थ्योरी दी गई तो बहुत सारे साइंटिस्ट ने कार्य किया, इन्वेस्टिगेशंस किए और फिर ये सेल थ्योरी आई। तो 1802 में मिरबल, 1805 में ओकन, 1809 में लमार्क, 1824 में ड्यूट्रोशे, 1826 में टर्पिन और 1838 में शील्डन और 1839 में श्वान। इन सभी लोगों के इन्वेस्टिगेशंस का रिजल्ट ही सेल थ्योरी है। इसी बीच में हम देखते हैं इनमें बीच में और भी बहुत सारे सेल बायोलॉजिस्ट हैं, उन्होंने काम किया है। 1824 से 1830 के बीच में ड्यूट्रोशियन टर्पिन ने सेल की यूनिवर्सैलिटी को प्रूव किया। उन्होंने बताया कि सभी कोशिकाएं हैं, चाहे वो जंतु कोशिका हो, पादप कोशिका हो, सभी जो होती हैं, पेड़ और पौधे और जो एनिमल्स हैं, वो सभी किसके बने हुए हैं? कोशिकाओं के बने हुए हैं। और उन्होंने बताया कि ये कोशिकाएँ ही हैं जिनके कारण ये इनकी फंक्शनिंग भी होती है। 1832 में ड्यूमोर्टियर ने कोशिका विभाजन एल्गी में डिस्कवर किया, सेल डिवीज़न इन एल्गा। फिर 1831 में ड्यूजार्डन, शल्ट्स, परकिंजी, वॉन मॉल, इन्होंने जो सेलुलर कंटेंट्स थे, सेल के अंदर जो कंटेंट्स होते हैं उनकी स्टडी करी और फिर प्रोटोप्लाज्म जो जीव द्रव्य जो होता है उसकी खोज इन्होंने करी। अब जैसे जैसे डिस्कवरीज होती गई वैसे वैसे जो आइडिया है सेल थ्योरी का या सेल का जो आइडिया था वो भी बदल गया, क्योंकि न्यूक्लियस की डिस्कवरी हो गई, प्रोटोप्लाज्म की डिस्कवरी हो गई, तो जो प्रिमिटिव आइडिया जो सेल का था वो नए आइडिया में ट्रांसफॉर्म हो गया और it was transformed into a mass of protoplasm limited in space by a cell membrane and possessing a nucleus. तो कोशिका की जो परिभाषा है वो बदल गई। क्या है कि जीव द्रव्य ये किसका बना हुआ है, सेल किसका बना है, जीव द्रव्य है, उसके बाहर एक कोशिका झिल्ली है और उसके अंदर, कोशिका के अंदर एक न्यूक्लियस है, केंद्रक पाया जाता है। तो ये एक सेल की परिभाषा हो गई। प्रोटोप्लाज्म जो न्यूक्लियस के बाहर पाया जाता है उसको इन्होंने साइटोप्लाज्म बता दिया, और जो प्रोटोप्लाज्म न्यूक्लियस के अंदर पाया जाता है उसको कैरियोप्लाज्म बताया गया। 1880 में फिर फ्लेमिंग ने माइटोसिस एनिमल्स में डिस्कवर किया, समसूत्री विभाजन की डिस्कवरी हो गई। 1890 में वॉल्डियर ने क्रोमोसोम की डिस्कवरी करी। 1875 में ऑस्कर हर्टविग ने फर्टिलाइजेशन डिस्कवर करा। 1894 से 98 के बीच में बेंडा और ऑल्टमैन ने माइटोकॉन्ड्रिया की डिस्कवरी की। 1898 में कैमिलो गोल्गी ने गोल्गी कॉम्प्लेक्स की डिस्कवरी की। तो इस प्रकार से बहुत सारी डिस्कवरीज होती गई। फिर 1858 में वर्चू जो थे, रुडोल्फ वर्च्यू ने, उन्होंने एक फेमस लाइन दी, ओमिनिस सेल्यूलर ई सेल्यूलर, जिसका मतलब होता है all cells arise from pre existing cell. सभी कोशिकाएँ अपनी पूर्ववर्ती कोशिकाओं से ही जन्म लेती हैं। तो ये उन्होंने रुडोल्फ वर्च्यू ने दिया। अब जो ये cell theory Schleiden and Schwann ने दी थी, उसके कुछ ऑब्जेक्शंस थे।
वो ऑब्जेक्शंस क्या थे कि इस सेल थ्योरी जो शिलिन शॉन ने दी थी, उसमें उन्होंने सेल के अंदर जो स्ट्रक्चर्स होते हैं उनको इग्नोर कर दिया था और सेल वॉल पे अधिक जोर दिया था। दूसरी चीज़, शिलिन एंड शॉन ये मानते थे कि जो नई कोशिकाएँ हैं वो पुरानी कोशिकाओं के अंदर ही बनती हैं और एक प्रकार का एक जी, एक द्रव्य होता है जिसका कोई स्ट्रक्चर नहीं होता और उसके क्रिस्टलाइजेशन से, जिस प्रकार से क्रिस्टलाइजेशन होता है, उनके क्रिस्टलाइजेशन से ही नए सेल्स बनते हैं और इस मदर लिकर को उन्होंने साइटोब्लास्टिमा नाम दिया। अब जैसे जैसे सेल्यूलर ऑर्गेनेल्स डिस्कवर हुए, सब सेल्यूलर स्ट्रक्चर्स बने, सेल डिवीजन की डिस्कवरी हुई, एक्सपेरिमेंटल एविडेंसेस आई वर्च्यूज़ की व्यूज़ को सपोर्ट करती हुई, जो कि लुइस पास्चर ने ये एविडेंसेस दी, तो उससे ये पता लगा कि सभी जो लिविंग ऑर्गेनिजम्स हैं, एक तो कोशिकाओं के बने हुए होते हैं, दूसरे सभी कोशिकाएं पूर्ववर्ती कोशिकाओं से ही बनती हैं। Means living organism are composed of cell and all cells arise from pre existing cells. तो इन सब चीज़ों के बेसिस पर, या इन डिस्कवरीज के बेसिस पर मॉडर्न कंसेप्ट सेल थ्योरी की आई। और वो मॉडर्न कंसेप्ट सेल थ्योरी की क्या थी कि सेल्स are the structural और मॉर्फोलॉजिकल यूनिट्स ऑफ लिविंग ऑर्गेनिज्म। मतलब सभी जीव जंतु, all living organisms are composed of cells. दूसरा क्या था, cells are the physiological units of living organisms. मतलब जो लिविंग ऑर्गेनिजम्स की जो मेटाबॉलिक एक्टिविटीज़ हैं वो सेल के अंदर ही होती हैं। थर्ड जो था, cells are the hereditary units, मतलब ये आनुवांशिक यूनिट भी हैं, क्योंकि जो हेरिडिटरी ट्रेट्स हैं वो इन्हीं के द्वारा एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी तक जाती हैं। फिर उन्होंने कहा new cells originate from pre existing cells only, नए सेल्स पूर्ववर्ती कोशिकाओं से के ही विभाजन से बनते हैं। फिर उन्होंने कहा cell is the smallest unit of life, सबसे छोटी जीवन की इकाई है। फिर all activities of living organisms are the outcome of the activities of constituent cells, मतलब जो, जो आप कहें ऑर्गेनिज्म होता है, जंतु होता है, उसकी जो भी क्रियाएं होती हैं वो उसकी कोशिकाओं की ही क्रियाएं होती हैं जिनसे वो बना हुआ है। अब ये तो ठीक है सारी चीज़ें। इसके बाद मॉडर्न कंसेप्ट के बाद क्या आया कि कुछ एक्सेप्शंस आए इस सेल थ्योरी के लिए। जैसा कि यूनिवर्सल इस सेल थ्योरी को माना गया कि structural and functional unit of life है सेल।
और सेल की जो ऑर्गेनिज्म की एक्टिविटीज़ हैं वो सेल्स की एक्टिविटीज़ ही होती हैं। तो यहाँ कुछ एक्सेप्शंस हैं कि unicellular acellular protozoans bacteria blue green algae जो होती हैं, इनमें न्यूक्लियर मटेरियल जो होता है वो डिस्टिंक्ट न्यूक्लियस के फॉर्म में नहीं होता। और स्पेशली हम देखें तो वायरस तो कंप्लीट सेल होते ही नहीं है। उनमें सेंट्रल कोर न्यूक्लिक एसिड का बना हुआ होता है डीएनए आरएनए और प्रोटीन का एक कोट होता है। और उनमें अपना एंजाइम सिस्टम नहीं होता और होस्ट के एंजाइम सिस्टम पे डिपेंड करते हैं अपने मेटाबॉलिक एक्टिविटीज़ के लिए। और इसी कारण वो लिविंग सेल्स में ही ज़िंदा रह पाते हैं। इसके अलावा वायरस का क्रिस्टलाइजेशन भी किया जा सकता है, जैसे कि इनऑर्गेनिक और ऑर्गेनिक कंपाउंड्स क्रिस्टलाइज किया जा सकते हैं। तो ये डिबेटेबल है। नेक्स्ट क्लास में हम टाइप्स ऑफ़ सेल्स पढ़ेंगे।